औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहसिन रज़ा और आप लोग देख रहे हैं 24/7 Teachers Online। दोस्तों, क्लास चल रही है हमारी Introduction to Business की और आज की क्लास का जो हमारा टॉपिक है वो है बेसिकली Franchising। दोस्तों, हम देखेंगे कि Franchising क्या होता है, इसके क्या-क्या फ़वाइद हासिल होते हैं और इसमें कितनी Parties इन्वॉल्व होती हैं। ये सारी आज की हमारी क्लास का टॉपिक है। दोस्तों, आज हमारी Introduction to Business की 14वीं क्लास है और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को इस क्लास से काफ़ी कुछ सीखने का मौका भी मिल रहा होगा। तो चलिए दोस्तों, हम लोग आज की अपनी इस क्लास को शुरू करते हैं और आज की क्लास शुरू करने से पहले हम सबसे पहले ये देख लेते हैं कि हमने अपनी पिछली क्लास के अंदर क्या पढ़ा था। दोस्तों, पिछली क्लास के अंदर हम लोगों ने बात की थी एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से। <clears throat> हमने देखा था एंटरप्रेन्योरशिप क्या होती है, हमने इसके साथ ये देखा था एंटरप्रेन्योर्स कौन होते हैं, उनकी क्या-क्या करेक्टरिस्टिक्स होती हैं। साथ ही हम लोगों ने Business प्लान की बात की थी और उसके मुख्तलिफ कंपोनेंट्स को देखा था। यहाँ तक तो थी हमारी दोस्तों पिछली क्लास। आज की क्लास में जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि हम बात करेंगे Franchising के हवाले से और इसमें देखेंगे कि हमारे पास कौन-कौन सी Parties इन्वॉल्व होती हैं Franchise Agreement के अंदर। इसके साथ ही उन Parties को कौन-कौन से राइट्स हासिल होते हैं। इसके साथ हम ये भी देखेंगे कि इसके क्या एडवांटेजेस और क्या Disadvantages हैं if we are using the franchising, अगर हम Franchising का इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास शुरू करते हैं और सबसे पहले हम ये देखते हैं कि Franchising बेसिकली होता क्या है। Franchising की डेफिनेशन दोस्तों आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही है। An agreement between two parties in which one party pass the rights to the other party। कि ये बेसिकली एक मुआहिदा होता है, एक एग्रीमेंट होता है जिसके अंदर दो Parties इन्वॉल्व होती हैं। एक पार्टी जो है वो कुछ राइट्स दूसरी पार्टी को ट्रांसफर करती है, इसको हम Franchising कहते हैं। <clears throat> अब वो दोस्तों दो जो पार्टियां इन्वॉल्व होती हैं Franchising Agreement के अंदर वो कौन-कौन सी होती हैं। इसमें हमारे पास जो पहली पार्टी है इसको हम Franchiser कहते हैं। Franchiser the party who transfer the rights to the other party, कि वो पार्टी जो राइट्स को ट्रांसफर करती है दूसरी पार्टी को, उसको हम Franchiser कहते हैं। <clears throat> इसके साथ ही हमारे पास Franchising की जो दूसरी पार्टी है इसको हम Franchisee कहते हैं। यहाँ पे भी Franchiser लिखा हुआ है, यहाँ पे Franchisee आना था, मतलब आर की जगह पे ई आना था, तो वो आप लोगों ने चेंज कर लेना है। तो इसमें है the party who receive the right, कि वो पार्टी जो उन राइट्स को जो पहली पार्टी ने, Franchiser ने ट्रांसफर किए हैं उनको रिसीव करती है, तो इस पार्टी को हम Franchisee कहते हैं। <clears throat> तो इसके अंदर दोस्तों हमारे पास दो Parties इन्वॉल्व हैं। The first one is the Franchiser who transfer the right and the second one is the Franchisee who receive that rights, जो उन राइट्स को रिसीव करती है। तो ये दो पार्टियां हमारे Franchising Agreement के अंदर इन्वॉल्व होती हैं। दोस्तों इसके साथ ही हम ये भी देख लेते हैं कि ये जो Franchising Agreement है इसके क्या-क्या एडवांटेजेस हैं। तो यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर आपको बहुत सारे एडवांटेजेस नजर आ रहे हैं Franchising के। हम जो है बारी-बारी इनको मैं एक-एक करके दिखाता जाऊंगा, आपको टेबल स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसमें पहला जो एडवांटेज है वो है नॉट पे फी। इसमें एक पार्टी दूसरी का नाम इस्तेमाल कर सकती है, अगर अपना नाम रजिस्टर करवाए तो फीस ज्यादा होती है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हमारे पास जो है मुख्तलिफ Franchising, अब जैसे आपने सुना होगा जैज की एक फ्रेंचाइज है, यूफोन की एक फ्रेंचाइज है, सर्विस शूज की एक फ्रेंचाइज है। तो अगर वो ओरिजिनल कंपनी यहाँ पे बनाई जाए हमारे शहर के अंदर तो उसका जो नाम रजिस्टर करवाना पड़ेगा, उसकी बहुत ज्यादा फी पे करनी पड़ेगी। तो कंपनीज क्या करती हैं कि एक उनका मेन हेड ऑफिस बना लेती हैं और आगे फिर वो Franchising दे देती हैं कि आप कंपनी का नाम यूज करके जो है कंपनी की ही प्रोडक्ट सेल करेंगे और फिर जो है उसमें प्रॉफिट एंड लॉस शेयरिंग होगी। तो उसमें जो है वो कंपनी वो बिल्कुल मिनिमम जो है वो फी ले लेती है और Franchising इशू कर देती है। तो इसमें एक फायदा जो है वो यही है कि नॉट पे फी, कि फी कई बार तो पे ही नहीं करनी पड़ती, अगर पे करनी पड़ती है तो बिल्कुल मिनिमम फी पे करनी पड़ती है। इसके बाद हमारा जो दूसरा है एक्सेस बिग Business. तो इसमें एक पार्टी को बिग Business एक्सेस होती है। जैसे अभी मैंने आपको जैज फ्रेंचाइज की एग्जांपल दी, यूफोन की एग्जांपल दी, जोंग की फ्रेंचाइज की एग्जांपल दी। तो यहाँ पे देखें कि बेसिकली होती तो फ्रेंचाइज है, लेकिन वो एक बिग Business यानी कि बड़े कारोबार को एक्सेस कर रही होती है। तो ये Franchising का दूसरा बड़ा फायदा है। इसके बाद तीसरा हमें जो है यूज द नेम, कि एक पार्टी जो है वो दूसरी पार्टी का नेम इस्तेमाल कर लेती है। अगर हम वही अपनी Franchising यानी कि जैव, यूफोन या जोंग की Franchising को ही देखें तो हमारे शहर के अंदर जो Franchising होंगी वो उस पहली पार्टी का जिनके साथ उनका एग्रीमेंट है उनका नाम इस्तेमाल कर रही है। इसके बाद अगला जो बेनिफिट है वो है guide all affair of business, कि इसमें एक पार्टी दूसरी को जो है वो कारोबार के अंदर मुकम्मल रहनुमाई फराहम करती है। जैसे स्कूल्स भी आए हुए हैं, एयर फाउंडेशन का स्कूल है, बीकन हाउस का स्कूल है, तो वो भी एक Franchisee ही है, तो एजुकेटर्स है। तो यहाँ पे अब क्या होता है कि मेन जो एयर फाउंडेशन यानी कि एयर यूनिवर्सिटी जो ग्रुप है वो जो बंदा Franchisee लेता है तो उसको कंप्लीट गाइडलाइन भी फराहम करते हैं और टाइम टू टाइम जो भी अपडेट्स आती हैं वो भी उनको गाइड करते रहते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है चॉइस ऑफ लोकेशन। इसमें एक पार्टी अपनी मर्जी से कारोबार के लिए लोकेशन जो है वो अपनी मर्जी से मुंतखब कर लेती है कि देखिए हमने जो है वो स्कूल की एक Franchisee ली है तो हम अपनी मर्जी से जहां पे हमने स्कूल बनाना है अपनी मर्जी से कोई भी जगह का तयन करेंगे और वहां पे स्कूल बना लेंगे। या जैसे हमारी ये जैज की Franchisee है या हमारी यूफोन की फ्रेंचाइज है या हमारी जोंग की फ्रेंचाइज है, तो ये देखें कि इन्होंने बड़ी कंपनियों के साथ डील की है, वहां से ये Franchisee ली है और फ्रेंचाइज लेने के बाद उन्होंने जो शॉप बनाई है या जो लोकेशन मुंतखब की है वो अपनी मर्जी से की है और अपनी मर्जी से लोकेशन मुंतखब करने के बाद वहां पे वो लोग जो पार्टी है, एक पार्टी अपनी वो फ्रेंचाइज बना लेती है। तो दोस्तों ये थे कुछ फवाइद अगर हम Franchising का Business करते हैं। इसके साथ ही <clears throat> जहां पे इसके Franchising के फवाइद होते हैं तो वहां पे जो है इसके कुछ नुकसानात या डिसएडवांटेजेस जिन्हें हम कहते हैं वो भी होते हैं। तो हम जो है इनके डिसएडवांटेजेस को भी बारी बारी देख लेते हैं। तो इसमें जो सबसे पहला डिसएडवांटेज है वो क्या है, high cost in franchising, high cost is involved. कि सम टाइम जो है कंपनी जैसे आ, हम ये कहते हैं कि जी हम बीकन हाउस स्कूल सिस्टम की एक फ्रेंचाइज लेकर आ रहे हैं आपके शहर के अंदर, तो उसमें क्या होगा कि Franchising तो हमें मिल जाएगी लेकिन उसके साथ जो है बीकन हाउस स्कूल सिस्टम जो है वो सिक्योरिटी की मद में आपसे 10 लाख या 20 लाख या 50 लाख जो है वो अलग लेगा और फिर जो आप फ्रेंचाइज लेके आएंगे वो लोकेशन आपको परचेज करनी पड़ेगी, वहां पे आपको बिल्डिंग बनानी पड़ेगी, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा। तो इसके अंदर जो है वो काफी सारी कॉस्ट इन्वॉल्व होती है। तो जब भी हम Franchising का Business करते हैं तो उसकी जो कॉस्ट होती है as compare to starting the new business वो बहुत ज्यादा होती है। तो इसलिए हमें जो है वो न्यू Business की तरफ जाना चाहिए, Franchising की तरफ नहीं जाना चाहिए। Franchising के जहां एडवांटेजेस हैं तो वहां पे एक डिसएडवांटेज ये भी है कि उसको शुरू करने के लिए आपके पास ह्यूज इन्वेस्टमेंट और ह्यूज जो है अमाउंट ऑफ फंड्स होनी चाहिए। इसके बाद अगला जो इसका डिसएडवांटेज है वो है proportionate profit is given to the franchiser by franchisee every year. हर साल जो है प्रॉफिट का जो पोर्शन है Franchiser और Franchisee का अलग अलग करना it's too much difficult task कि आपको कितना मतलब वो हुआ। इसके लिए आपको जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स हैं वो भी प्रॉपर मेंटेन करनी पड़ेंगी और फिर प्रॉफिट को जो डिस्ट्रीब्यूशन है या उसकी जो प्रोपोर्शनेट है कि Franchiser का कितना होगा, who transfer the rights to the franchisee, और उसमें Franchisee का कितना, क्योंकि ये जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं जिनसे हम जो है Franchising लेकर आते हैं वो ना सिर्फ जो है आपसे एक सिक्योरिटी की मद में ह्यूज अमाउंट लेते हैं, बल्कि अलोंग विद that ये ये एग्रीमेंट भी करते हैं कि आपने जो है एक सर्टन परसेंटेज, एक स्पेसिफिक प्री डिफाइंड परसेंटेज जो है हर साल अपने प्रॉफिट में से भी देनी है, तो इसको जो निकालना है वो मुश्किल हो जाता है। इसके बाद हमारा जो तीसरा एडवांटेज है वो है there are too many restriction from franchiser on franchisee. अब जब भी हम कोई Franchising का Business कर रहे होते हैं तो ये नहीं होता कि हम जो है उसके साथ कुछ अपनी भी एडवर्टीजमेंट कर लें। फॉर एग्जांपल हम लोग जो है एयर फाउंडेशन का स्कूल लेकर आ जाते हैं तो हमें जो है वो यहाँ पे एजुकेशन की एडवर्टीजमेंट नहीं बल्कि एयर फाउंडेशन की ही एडवर्टीजमेंट करनी पड़ेगी और उसके साथ उनकी कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी होती हैं। फॉर एग्जांपल उनका जो करिकुलम है वो आपको ऑक्सफोर्ड की ही बुक्स लगानी पड़ेंगी, आप कोई और ब्रांड नहीं लगा सकते। उनका जो फी स्ट्रक्चर है आपको उसी को ही फॉलो करना पड़ेगा। तो इस तरीके से और मतलब Franchisee के लिए जो है वो बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस होती हैं जिनको जो है वो <clears throat> पूरा करना पड़ता है, वरना वो एग्रीमेंट खत्म हो जाता है। तो ये दोस्तों कुछ डिसएडवांटेजेस हैं Franchising के। दोस्तों ये थी हमारी आज की क्लास। मैंने आज की क्लास के अंदर जो है आप लोगों को Franchising के हवाले से बताया। उसके अंदर हमने देखा कि कौन-कौन सी Parties इन्वॉल्व होती हैं। उसके साथ ही हम लोगों ने देखा कि इसको अगर हम शुरू करते हैं एज अ Business Franchising को तो हमें कौन-कौन से फ़वाइद हासिल हैं और अगर हम इसको शुरू करते हैं तो हमें कौन-कौन से नुकसानात या डिसएडवांटेजेस हो सकते हैं। आज की क्लास दोस्तों हम यहीं पे ख़त्म करेंगे। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो आपने LIKE कीजिए, अपने दोस्तों के साथ SHARE करें और कमेंट्स की सूरत में फीडबैक ज़रूर दिया करें ताकि मैं और अच्छी वीडियोस आप लोगों के लिए बना सकूं। और मेरा चैनल 24/7 Teachers Online SUBSCRIBE कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके और आप उससे सीख सकें। दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में, उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़।